यही आपको बी क्यू ये जो आया क्यू वी बी या बी क्यू वी बोले, यही इसको सेंट्रीपिटल फोर्स दे रहा होगा। तो क्यू वी बी को हम इक्वेट कर सकते हैं M V square by R, क्योंकि ये सेंट्रीपिटल फोर्स है, ये आपका फोर्स है। मास पार्टिकल एम है और रेडियस जो सर्कुलर पाथ का वो आर है। तो इससे आर क्या निकल के आएगा, इस इक्वेशन से आर हो जाएगा M V by Q B. M V को हम कह रहे हैं कि ये मोमेंटम। तो ये इक्वेशन बता रही है हमको कि जो रेडियस है सर्कुलर पाथ का किसी पार्टिकल का वो प्रोपोर्शनल है उसके मोमेंटम से, तो P equal to M V होगी। यदि मोमेंटम इंक्रीज हो रहा है तो रेडियस जो सर्कुलर पाथ का है वो भी इंक्रीज हो रहा है। तो सर्कुलर मोशन के लिए हम v equal to R omega लिखते हैं। इसमें ओमेगा जो है एंगुलर फ्रिक्वेंसी है, जिसको हम साइक्लोट्रॉन फ्रिक्वेंसी बोलेंगे। तो अब हम क्या करें, इस ये जो हमारा m इंटू we था, इस v की जगह हम आर ओमेगा लिख दें, तो m R omega by Q B आ गया। तो ये ओमेगा क्या आएगा, इसको थोड़ा इक्वेट करते हैं तो क्यू बी बाय एम आ जाएगा। अब फ्रिक्वेंसी निकालना है तो हम जानते हैं कि omega equal to two pi F, two pi F होता है। तो एफ निकालने के लिए आप क्या करेंगे, इसको टू पाई से डिवाइड कर देंगे, तो एफ सी आ गया, ये आपकी साइक्लोट्रॉन फ्रिक्वेंसी हो गई। तो यहाँ से एकदम क्लियर है कि जो एंगुलर फ्रिक्वेंसी है पार्टिकल की डब्ल्यू सी या ओमेगा सी, ये इसके मोमेंटम पे तो डिपेंड नहीं कर रही। अगर हम इंक्रीज करेंगे लीनियर मोमेंटम उस पार्टिकल का, तो जो रेडियस है उस सर्कुलर पाथ का वो इंक्रीज हो रहा है, लेकिन जो फ्रीक्वेंसी है ओमेगा सी की वो चेंज नहीं हो रही। यही फैक्ट हम यूज करते हैं जब डिजाइन करते हैं एक साइक्लोट्रॉन को। तो ये साइक्लोट्रॉन का एक साइड व्यू है और ये आपका टॉप व्यू है। इसमें देखिए लाल कलर की दो डीज बनी हुई और इस तरीके से ये घूम रहा है, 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 घूमते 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 ये बस यहाँ पर जब एकदम मैक्सिमम वेलोसिटी या एक्सेलरेशन ले लेगा तब इसको बाहर निकाल दिया जाएगा। तो फिर ये इसको बम्बार्ड किया जा सकता है दूसरे पार्टिकल में। तो ये इसका मेन वो है कि किस तरीके से एक्सेलरेशन अचीव करें। तो इसका कंस्ट्रक्शन कुछ इस तरीके से है कि दो हॉलो मेटालिक बॉक्सेस, ये जो डी शेप लाल कलर में देख रहे हैं ना, ये डी शेप, ये एक दूसरे के आमने सामने रखे गए, जिनके डायमीटर, ये डायमीटर मतलब ये डायमीटर, ये डायमीटर, तो इस तरीके से इसको ये फेस कर रहे हैं, डायमीटर एक दूसरे को फेस कर रहे हैं। एक गैप है इनके बीच में, ये छोटा सा जो गैप दिख रहा है आपका वो गैप है। अब दो बहुत स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोमैग्नेट्स वो इस तरीके से रखे गए कि ये यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड इनमें डेवलप हो जाए, जो इस जगह पे डेवलप हो जाए, जो ये दो बॉक्सेस के बीच में जो जगह आपकी बन रही है। तो ये दो बॉक्सेस हैं, इनको हम डी इसलिए करेंगे क्योंकि ये डी फॉर्म में है, डी शेप में है। अब यहाँ पर एक एसी यानी कि हाई फ्रिक्वेंसी अप्लाई किया गया इनके बीच में। देखिए यहाँ पर ये डी वन पे, ये डी टू पे हाई फ्रिक्वेंसी इसमें अप्लाई किया गया। तो ये डिवाइस इसको रखा गया एक इवैक्यूएट, इवैक्यूएटेड चैम्बर में, ताकि कोई और अगर कोई और पार्टिकल हो, एयर, एयर पार्टिकल, तो उससे कोलिजन को अवॉइड किया जा सके।
तो इसका काम कैसे हो रहा है? मान लीजिए एक चार्ज पार्टिकल है, इसको रिलीज किया गया इस पॉइंट पी पे, इस जगह पी पे, इस गैप में। मान लीजिए टी इक्वल टू जीरो है इस टाइम पे। इसी टाइम पे मान लीजिए एक जो डी है वो नेगेटिव पोटेंशियल पे है, यदि चार्ज पॉजिटिवली चार्ज है तो वो इसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा, इस डी की तरफ, और क्योंकि यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है जो इसके बीच में है, इस इन डीज के बीच में जो चार्ज पार्टिकल है वो सर्कुलर मोशन लगाएगा गैप के बीच में और इस मैग्नेटिक फील्ड में घुस जाएगा ये। किस तरीके से? परपेंडिकुलर, कोई मोमेंटम होगा इसका। अब कोई अगर इलेक्ट्रिक फील्ड ना हो इस डी, डी में, तो जो पार्टिकल मूव करेगा सर्कुलर पाथ पे और रेडियस डिपेंड करेगा उसके मोमेंटम पे, और वो बाहर आएगा डी पे, एक हाफ सर्कल यहाँ का, जैसे यहाँ इसका लेते हैं इस जगह पे हाफ सर्कल कंप्लीट करके बाहर आएगा। लेकिन इसी समय यदि जो ये दूसरा डी है ये नेगेटिव हो गया इस जगह पे, तो पार्टिकल क्या करेगा, एक डी से आएगा और मोमेंटम गेन करेगा, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड जब वो उस गैप से निकल रहा होगा तो वो और मोमेंटम गेन कर लेगा। तो दूसरे, दूसरे इसमें आने, आ, आते ही वो और मोमेंटम गेन कर लेगा। ठीक, यदि ये प्रोसेस को बार-बार किया जाए, जो रेडियस है सर्कुलर पाथ का, जैसे पहले ये हुआ, फिर इनके अंदर घुसा, फिर ऐसा गया, फिर यूँ गया, ये रेडियस जो है वो बढ़ता रहेगा, लेकिन फ्रीक्वेंसी यानी कि ओमेगा सी इसकी कांस्टेंट रहेगी। इसको पॉसिबल करने के लिए जो फ्रीक्वेंसी है एसी वोल्टेज की एफ ए सी, ये बिल्कुल बराबर होनी चाहिए जो फ्रीक्वेंसी है रेवोल्यूशन की, यानी कि ओमेगा सी आपके टू पाई एफ सी के बराबर रिलेशनशिप है, इसीलिए ये केवल रेजोनेंस है, बस ये समझ लीजिए रेजोनेंस होगा तभी वो घूमेगा और तभी वो अपनी स्पीड गेन करेगा। तो इस तरीके से जो चार्ज पार्टिकल है वो अपनी एनर्जी गेन करता रहेगा, जो एक पॉइंट पे मैक्सिमम हो जाएगी जब वो डी के सरकमफेरेंस पे पहुँच जाएगा, यानी कि जो डी है इसके जब सरकमफेरेंस पे यहाँ आ गया, यहाँ ऐसे शुरुआत हुआ, यूँ घुमा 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 इस तरीके से इस जगह पे आके ये मैक्सिमम हो जाएगा। अगर आपको बम्बार्ड करना है इस चार्ज पार्टिकल को किसी टारगेट पे, तो इसको आपको बाहर निकालना पड़ेगा। इसके लिए जो पार्टिकल एज पे हो तो वो डी से बाहर निकाल सकते हैं कि उसको डिफ्लेक्ट, डिफ्लेक्ट किया जा सकता है किसी और मैग्नेटिक फील्ड द्वारा, और फिर इसको अलाउ किया जा सकता है कि वो हिट करे किसी, हो सकता है एटम्स हो उस टारगेट पे जाके। तो हमने जो एक्सेलरेशन के बारे में डिस्कस किया कि जो एक्सेलरेशन हो रहा है पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल का, प्रोटॉन पॉजिटिव आयन, तो ये जो एक्सेलरेटेड पार्टिकल है इस, इसी का यूज किया जाता है ताकि हम न्यूक्लियर रिएक्शन की स्टडी कर सकें, हम बना सकें आर्टिफिशियल रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस, या कैंसर का ट्रीटमेंट कर सकें, या जो सॉलिड्स हैं उसके अंदर हम आयन इम्प्लांट कर सकें। इसलिए ये साइक्लोट्रॉन इतना इंपॉर्टेंट हो जाता है।
कुछ लिमिटेशन है इसकी। थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को अगर हम गंभीरता से लें तो जो वेलोसिटी है पार्टिकल की वो जब लाइट को अप्रोच करती है तो मास उसका कम होने लगता है। तो ये जो सिचुएशन है इसको हम रेजोनेंस, जो हमने रेजोनेंस की कंडीशन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी साइक्लोट्रॉन में उसकी स्पीड बनाने के लिए, तो F A C equal to F C ये सेटिस्फाई नहीं हो पाएगी। तो अगर एक्सेलरेट करना है बहुत लाइट पार्टिकल जैसे इलेक्ट्रॉन है तो जो फ्रीक्वेंसी ए सी की वो बहुत हाई होनी चाहिए, गीगाहर्ट्ज में होनी चाहिए। दूसरी चीज़ ये है कि जो साइज है डीज का वो बड़ा होता है, तो ये भी बहुत डिफिकल्ट हो जाता है ताकि हम यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड मेंटेन कर सकें एक बड़े रीजन में। तो जो एक्सेलरेटर है, जो सिंक्रोट्रॉन है, वो डेवलप किया गया है साइक्लोट्रॉन के ऊपर इन सब चीज़ों को देखते हुए, सिंक्रोट्रॉन। टॉर्क जो काम कर रहा है रेक्टेंगुलर करंट कैरिंग कॉइल पे, जब इसको हमने यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखा, तो आपके पास इस तरीके से एक रेक्टेंगुलर एक, या इस फिगर के हिसाब से देखा जाए तो इस तरीके से ये रेक्टेंगुलर करंट कैरिंग कॉइल है। अब हम क्या करते हैं, इसको रेक्टेंगुलर कॉइल को, जिसका लेंथ हम क्यू से लेकर आप आर तक और विड्थ उसकी हम मान लेते हैं बी, मतलब बी इसकी विड्थ हो गई, ये लेंथ हो गई इसकी, ये लेंथ हो गया, ये विड्थ हो गया, एल और बी मान लिया। अब I current इसमें बह रहा है, यहाँ पर ये I current इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, इस तरीके से यू आई करंट बह रहा है ये। अब मान लीजिए जो डायरेक्शन है मैग्नेटिक फील्ड की वो अलोंग एक्स एक्सिस है, इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर आप देख भी पा रहे हैं। तो बी जो है उसको बी आई कर सक-, कह सकते हैं, जो वेक्टर बी है बी आई लिख सकते हैं क्योंकि ये एक्स डायरेक्शन में। जो फोर्स काम कर रहा है वो कोई एलिमेंट पे जो साइड पी क्यू बना रहा है, इस पी क्यू पे जो फोर्स काम कर रहा है वो क्या होगा, ये इसको हमने कहा यहां से यहां तक बी है, I current I है तो आई बी हो गया, यानी कि जो फोर्स काम कर रहा है इस एलिमेंट पे एफ वन आप कह सकते हैं आई बी क्रॉस, मतलब ये तो हमने कहा कि ये, ये उस वो एलिमेंट है, मतलब ये आई टू बी, और आपने कहा कि बी इसकी मैग्नेटिक फील्ड हो गई है ना, तो आई बी क्रॉस बी ये आपका फोर्स इस पे काम कर रहा है, एफ वन हमने कहा। इसी तरीके से जो फोर्स काम कर रहा होगा इस आर एस, इस आर एस पे, हमने कहा इस पे ये काम कर रहा है तो इस पे क्या काम कर रहा है, वो I into B cross B, F, F one dash कह सकते हैं इसको, एक एफ वन है आपका, एक एफ वन डैश है, तो यही चीज आ गई यहाँ पर। लेकिन ये पॉजिटिव वाई डायरेक्शन में, नेगेटिव वाई डायरेक्शन में, एक ऊपर की तरफ जा रहा है, एक नीचे की तरफ जा रहा है। अब ये जो फोर्सेस हैं बिल्कुल मैग्नीट्यूड में बराबर है, अपोजिट है डायरेक्शन में, कोलिनियर भी है, इसका मतलब ये एक दूसरे को कैंसिल करेंगे।
अब हम आते हैं इस क्यू आर पे, यहाँ से लेकर यहाँ तक। क्यू आर बिल्कुल सेम डिस्कशन से ये जो इस पे क्यू आर इंटू आई जो एलिमेंट हम लेंगे तो minus I into L J Q R जो है वो करंट नीचे की तरफ आ रहा है इसीलिए। अब जो फोर्स काम कर रहा है इस पे वो होगा ये हमने यहाँ ये ले लिया क्रॉस बी, और बी हमने कहा ये I direction में है इसलिए बी आई ले लिया। अब ये जे क्रॉस आई जो होता है ये आपका माइनस के बनाता है, तो माइनस माइनस कैंसिल, आपका I L B के आ गया, ये पॉजिटिव डायरेक्शन में होगा। अब हमने इस क्यू आर का तो ले लिया था, अब हम जरा जरा इस एस पी का भी ले लेते हैं। अब एस पी करंट ऊपर जा रहा है तो ये सीधी सी बात है एस पी इंटू आई यानी I L J होगा। सेम काम करेंगे, एफ टू डैश निकालेंगे I L J into B I, इसमें भी जे क्रॉस आई क्या होगा, माइनस होगा, है ना, तो माइनस I L B के, मतलब ये और ये दोनों बराबर होंगे, बस एक पॉजिटिव जेड डायरेक्शन में एक नेगेटिव जेड डायरेक्शन। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये जो फोर्स इस पे लग रहा है और ये जो फोर्स इस पे लग रहा है, यहाँ जो यहाँ जो फोर्स लग रहे थे वो अपोजिट थे बिल्कुल और एक दूसरे को कैंसिल कर रहे थे, लेकिन ये जो फोर्स है ये जो फोर्स है ये कोलिनियर नहीं है, तो ये काम तो कर रहे हैं अपोजिट डायरेक्शन काम कर रहे हैं लेकिन कोलिनियर नहीं है, तो ये इसको घुमाएँगे, इसको इस तरफ घुमाएँगे, इसको इस तरफ घुमाएँगे, टॉर्क पैदा होगा। तो अपोजिट डायरेक्शन में तो है लेकिन नॉन कोलिनियर है, तो ये टॉर्क बनाएँगे, कपल बनाएँगे। अब इस कॉइल को अगर आप जरा ऊपर से देखें यानी नेगेटिव वाई डायरेक्शन में, तो आपको F2, F2 ये जो F2 है और ये F2 dash जो है, जो आपकी एक्स एक्सिस है और साथ में जो वेक्टर A है वो इस तरीके से दिखाई देगा जो आप यहाँ फिगर में देख रहे हैं। ये जो A है ये वेक्टर वो है जो एरिया, उस प्लेन का एरिया और उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में है, ये एंगल थीटा बना रहा है एक्स एक्सिस से, मान लीजिए ये थीटा एंगल बना रहा है। तो जो टॉर्क काम कर रहा है कॉइल पे वो क्या होगा, जो फोर्स आपका लग रहा है परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है इसके बीच में, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक है एम एन डैश, राइट। तो एम एन डैश क्या बनेगा इस फिगर से देखिए, अगर ये थीटा है तो ये थीटा है, ये pi by two minus theta हो गया ये वाला, और ये आपका बी बाई टू है, तो two B by two cos pi by two minus theta यानी कि बी साइन थीटा यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस आएगा। आप ये निकाल लीजिए, इसका ट्वाइस कर दीजिए, मतलब ये निकल जाएगा फिर ट्वाइस कर दीजिए, तो बी साइन थीटा हो गया। तो टॉर्क कितना हुआ, जो आपका फोर्स आ रहा है और जो आपका डिस्टेंस है, तो फोर्स कितना निकल के आया था हमारा एफ टू, एफ टू ले लीजिए और मल्टीप्लाई कर दीजिए इसको इस बी साइन थीटा से, तो I L B into B sine theta. Torque कितना हो गया I A B sine theta, ठीक, ये I A B sine theta हो गया। इसमें हमने आई तो ले लिया, साथ में हमने लेंथ इंटू ब्रेड्थ जो एल इंटू बी है उसको एरिया लिया, इसलिए लेंथ इंटू ब्रेड्थ एरिया है इसलिए इसको एरिया ले लिया, I A B sine theta हो गया। अगर मान लीजिए इसमें एन टर्न्स है तो एन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, टॉर्क हो जाएगा N I A B sine theta. अगर हम एक एरिया ले रहे हैं कॉइल वेक्टर फॉर्म में तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, क्योंकि ये साइन थीटा है तो इसको सीधा tau N I A cross भी ले सकते हैं। तो जो वेक्टर क्वांटिटी है एन आई ए, इसको हम कहते हैं मैग्नेटिक मोमेंट, जो लिंक है इस कॉइल से, और इसको हम म्यू से डिनोट करते हैं। तो टॉ कितना हो जाएगा, म्यू क्रॉस बी। ये इक्वेशन वैलिड है किसी भी शेप के लिए।
जो डायरेक्शन है इस म्यू का, उसको हम कैसे बताएँगे? आपका राइट हैंड स्क्रू रूल से। आपका राइट हैंड स्क्रू परपेंडिकुलर रखिए जो प्लेन है कॉइल का, रोटेट करिए इसको डायरेक्शन करंट के, जो डायरेक्शन जिसमें स्क्रू बढ़ेगा वही आपको डायरेक्शन बताएगा इस म्यू का। गैल्वेनोमीटर, गैल्वेनोमीटर एक ऐसा डिवाइस है जिससे बहुत छोटे करंट जो है, स्मॉल इलेक्ट्रिक करंट को डिटेक्ट किया जा सकता है, साथ में मेजर किया जा सकता है। तो इस गैल्वेनोमीटर में एक कॉइल है, बहुत पतली, थिन कह सकते हैं, इंसुलेटेड कॉपर वायर की, वो वोन्ड है, यानी कि उसको पिरोया गया है, घुमाया गया है एक light rectangular non magnetic frame, ये आपका नॉन मैग्नेटिक फ्रेम है, यहाँ पर इसको घुमाया गया है। अब जो फ्रेम है इसको पिवोट किया गया है, यानी कि इस, इसको लगाया गया है दो फ्रिक्शनलेस पिवोट्स, और इसको रखा गया है दो सिलेंड्रिकल पोल्स के बीच में जो परमानेंट मैग्नेट है, ताकि आराम से मूव कर सक, सके पोल्स के बीच में, इन दोनों के बीच में ये आराम से इधर उधर मूव कर सके, यानी कि ये जो है ये ऐसे मूव करेगी यहाँ यहाँ, और यहीं से इसको अटैच किया गया है एक इंडिकेटर को। तो जो बहुत जो छोटा सॉफ्ट आयरन सिलेंड्रिकल कोर है इसको इसमें रखा जाता है एक्सिस पे कॉइल के, जो कॉइल से फ्री है, ताकि जब uniform radial magnetic field produce हो सके, तो जब करंट पास होगा इस कॉइल के थ्रू तो एक टॉर्क बनेगा, एक टॉर्क काम करेगा और ये डिफ्लेक्ट होगा, यानी कि एक स्टेडी डिफ्लेक्शन कॉइल इसको इंडिकेट किया गया एक पॉइंटर से जो यहाँ अटैच किया गया इसके साथ। तो जो पोजीशन है पॉइंटर का वो बताएगा आपको कि करंट का स्केल क्या है। अगर इसको दूसरे तरीके से देखें, ये आपका एक व्यू है, टॉप व्यू है, ये साइड व्यू है, तो इसमें ये स्प्रिंग है, ये कॉइल है आपकी, यहाँ पर ये सिलेंडर है और ये जो है घूमता है और घूमता है इस पिवोट पे इसको लगाया गया है, तो ये घूमता है, तो जैसे घूमेगा ये आपको यहाँ करंट दिखाएगा। तो प्रिंसिपल ऑफ वर्किंग क्या है, यदि जो एरिया है, एरिया वेक्टर है कॉइल का, ये एंगल थीटा बना रहा है मैग्नेटिक फील्ड से, तो इक्वेशन जो टॉर्क की होती है वो होती है torque N I I A B sine theta, यानी कि एन आपका नंबर ऑफ टर्न्स कॉइल में हो। अब इस रेडियल फील्ड के कारण जो एंगल होगा ए और बी के बीच में वो आपका 90 डिग्री है। मैं इसको बता दूँ ए बी है क्या है। अब देखिए ये इस, इस ए और बी के बारे में बात हो रही है, ये आपका इंडिकेटर है, ये आपका जिसकी जो ये, ये घूमेगा ऐसे तो ये इंडिकेटर घूमेगा, जैसे ये इंडिकेटर ये यहाँ पर आ गया आपका इंडिकेटर इस तरीके से घूमेगा, तो ये दोनों ए और बी आपका परपेंडिकुलर है। तो क्योंकि जो रेडियल फील्ड में जो एंगल और ए बी है वो 90 डिग्री में है, तो टॉ हो जाएगा N I, N I A B, यानी कि जो 90 डिग्री वो खत्म हो गया, साइन एंगल है। इसको हम डिफ्लेक्टिंग टॉर्क कहते हैं। ये टॉर्क किस कारण से है? जिस कारण से कॉइल जो है डिफ्लेक्ट होगी। अब क्योंकि डिफ्लेक्शन हो, डिफ्लेक्शन हो रहा है कॉइल का, तो जो रिस्टोरिंग टॉर्क काम कर रहा है या प्रोड्यूस होगा स्प्रिंग्स में, जो बिल्कुल डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, किससे, जो डिफ्लेक्शन होगा कॉइल में, यानी कि टॉ जो रिस्टोरिंग बन रहा है वो के इंटू फाइव।
राइट। डिफ्लेक्शन मतलब जो फाई एंगल बन रहा है, तो के आपका इफेक्टिव टॉर्शनल इसमें कांस्टेंट है स्प्रिंग का, और यदि क-, क-, जो कॉइल है वो स्टडी हो जाती है अपने एंगल फाई के बाद, तो आप के फाई ये कहेंगे ये रिस्टोरिंग आपका लग रहा है। तो जब इसका मतलब ये है कि ये फोर्स और ये फोर्स आपका बराबर हो गया, यानी कि जो टॉर्क आपका लग रहा है डिफ्लेक्टिंग फोर्स, ये फोर्स नहीं टॉर्क है, जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क है और जो रिस्टोरिंग टॉर्क है ये दोनों बराबर होंगे, यानी कि ये दोनों आप बराबर कर दीजिए। तो आई क्या आ जाएगा, के बाय एन ए बी फाई, यानी आई आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया फाई से। जो स्केल है गैल्वेनोमीटर का, इसको हम बहुत आसानी से अप्रोप्रिएटली कैलिब्रेट कर सकते हैं ताकि हम आई मेजर कर सके अगर हमें फाई पता है। तो इस इक्वेशन को अगर मैं और दूसरी तरीके से दिखाऊं तो फाई बाय आई, इस, इसी इक्वेशन को दोबारा ले लीजिए, फाई बाय आई आपका एन ए बी बाय के होगा, यानी कि फाई बाय आई जो बन रहा है ये भी एक आपकी क्वांटिटी है, इसको हम कहते हैं करंट सेंसिटिविटी उस गैल्वेनोमीटर की। तो जो डिफ्लेक्शन पर यूनिट करंट, जितना डिफ्लेक्शन हो रहा है इसको करंट यानी डिफ्लेक्शन पर यूनिट करंट, इसको हम करंट सेंसिटिविटी कहते हैं गैल्वेनोमीटर की। और एक तरीका है, अगर आप इंक्रीज करना चाहें करंट सेंसिटिविटी को इस गैल्वेनोमीटर के, तो इससे बेटर ये है कि आप इसको स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड भी, भी यूज कर लें। अगर आपको वीक करंट यूज जानने हैं, जैसे टेन की पावर माइनस इलेवन एम्पियर, जो गैल्वेनोमीटर है इसमें जो कॉइल सस्पेंडेड है, एक electric elastic fibre, elastic fibre आप यूज कर सकते हैं ताकि जो मैग्नेटिक फोर्स है उसके बीच में आप इसको यूज कर सकें। इलेक्ट्रिक करंट और पोटेंशियल डिफरेंस का मेजरमेंट कैसे करेंगे? तो हमें कई बार इलेक्ट्रिक करंट और पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करना होता है, तो इसको हम एमीटर कहते हैं जो करंट मेजर करेगा, वोल्ट मीटर वो होता है जो पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करेगा। तो बेसिक इंस्ट्रूमेंट जो हम यूज कर रहे हैं वो तो आपका गैल्वेनोमीटर है ही है। गैल्वेनोमीटर के साथ हम कैसे करेंगे ताकि आपका इलेक्ट्रिक करंट या वोल्ट मीटर वो या वोल्टेज हम नाप सके गैल्वेनोमीटर से। तो एमीटर क्या होता है? एक एमीटर मतलब ये होता है कि हमको करंट नापना है। तो गैल्वेनोमीटर इसको, इसके साथ हम क्या करने वाले हैं ताकि हमारा क्या बन जाए, एमीटर बन जाए, हमको करंट मेजर करना है। तो अगर गैल्वेनोमीटर, ये गैल्वेनोमीटर इसको हमने ज्वाइन किया सीरीज में एक कंपोनेंट जिसके थ्रू जो इलेक्ट्रिक करंट है वो हम मेजर कर सकें। अगर जो पोटेंशियल डिफरेंस है दो एंड किसी कंपोनेंट के बीच में हम, क्योंकि दो पॉइंट के बीच में निकालते हैं, तो गैल्वेनोमीटर उसको ज्वाइन करना पड़ेगा आपको पैरेलल में, गैल्वेनोमीटर के साथ आपको ज्वाइन करना पड़ेगा उस कंपोनेंट को पैरेलल में। प्रैक्टिस में ये देखा गया है कि गैल्वेनोमीटर ये डायरेक्टली यूज कर सकते हैं हम करंट मीटर की तरह, लेकिन इसमें थोड़ी सी दिक्कत आती है। क्या इसमें डिफिकल्टी आ रही है, पहले ये समझिए कि अगर हमको मेजर करना है इलेक्ट्रिक करंट जो पास कर रहा है कंपोनेंट सर्किट से, सर्किट के कंपोनेंट से, तो जो करंट मीटर है इसको हमको ज्वाइन करना पड़ेगा सीरीज में, यानी कि इसके साथ सीरीज में ज्वाइन करना पड़ेगा।
अगर आप एग्जांपल मैं यहाँ पे दूँ, अगर हम मेजर करना चाहते हैं करंट जो पास हो रहा है इस आर के थ्रू इस सर्किट में, तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, करंट मीटर को, ये जो गैल्वेनोमीटर है या फिर करंट मीटर जो भी बन रहा है, इसके लिए हम इसको ज्वाइन करते हैं इस रेजिस्टेंस के साथ, इसके साथ ज्वाइन करते हैं यहाँ पे। इस कनेक्शन में जो रेजिस्टेंस है जी का, वो भी तो कुछ होगा, आई जी मान लीजिए, या आई जी इसका रेजिस्टेंस है, तो इसका रेजिस्टेंस भी होगा, वो क्या होगा, सर्किट में ऐड हो जाएगा। जो टोटल रेजिस्टेंस है सर्किट का वो चेंज हो जाएगा, क्योंकि जो वैल्यू है करंट की वो अपने आप जो मेजर की गई है वो ही थोड़ी अलग है, क्योंकि इसका भी आपका रेजिस्टेंस आएगा। तो जो ट्रू वैल्यू है करंट की वो हम ऑब्टेन नहीं कर पाएँगे। ये फैक्ट इंडिकेट करता है, ये बताता है कि जो रेजिस्टेंस है करंट का, करंट मीटर का, वो कम से कम हो, कम से कम हो, यानी कि इसका जो रेजिस्टेंस हो वो इन प्रिंसिपल जीरो होना चाहिए, तभी कुछ काम बन पाएगा। एक समस्या और है, जो मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर्स है ये बहुत ज्यादा सेंसिटिव होते हैं, यानी कि बहुत ही छोटा, अगर मान लीजिए ए वन एम्पियर करंट जो टेन की पावर माइनस सिक्स ए का भी पास हो गया तो वो फुल स्केल डिफ्लेक्शन डिफ्लेक्शन दिखा देते हैं। कहने का मतलब ये है कि इतने ज्यादा सेंसिटिव होते हैं कि जब इलेक्ट्रिक करंट, जिसके लिए गैल्वेनोमीटर पूरा का पूरा स्केल अपना दिखा रहा है, इसको हम करंट कैपेसिटी गैल्वेनोमीटर के कह रहे हैं आई जी, आई इसलिए लिखा आई करंट, और जो जी है वो आपका सब है, सबस्क्रिप्ट है, गैल्वेनोमीटर के लिए लिखा है इसको। तो यदि गैल्वेनोमीटर को हमने यूज किया ताकि मेजर कर सके जो करंट है ज्यादा है उसकी रेंज से, करंट कैपेसिटी से, तो बनी बात है कि वो डैमेज हो जाएगा, वो डैमेज हो जाएगा। और क्योंकि बहुत ज़्यादा करंट पास होगा, अगर मान लीजिए पतला थिन कॉपर वायर है उसकी कॉइल से, तो बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होगी, और जो हीट प्रोड्यूस होगी इसके कारण I square R T heat produce होगी, और बहुत हद तक ये है कि वो जल जाएगा। तो अगर हमको रिमूव करना है ये जो दो मैंने आपको तकलीफें बताई, तो कर क्या कर सकते हैं हम? एक रेजिस्टेंस जिसकी प्रॉपर बहुत छोटी वैल्यू है उसको हम पैरेलल में लगा दें जो गैल्वेनोमीटर की कॉइल है उसके साथ। इसी रेजिस्टेंस को हम कहते हैं क्या? शंट। इस रेजिस्टेंस को हम कहते हैं शंट। तो जो शंट की जो वैल्यू है वो इतनी स्मॉल अप कर दें, जो रेजिस्टेंस है गैल्वेनोमीटर का उससे भी स्मॉल हो जाए, तो जो जो मोस्टली जो करंट है वो कहाँ चला जाएगा? शंट के थ्रू। और जो गैल्वेनोमीटर है वो कोई भी डैमेज जो हो रहा है उसके अगेंस्ट इसको आप प्रोटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जो शंट रेजिस्टेंस है गैल्वेनोमीटर के, क्योंकि पैरेलल में है, उनका जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आने वाला है वो जो शंट का रेजिस्टेंस है उससे भी कम होगा। तो एक बार आप जब ज्वाइन कर देंगे शंट को, तो जो रेजिस्टेंस होगा इस करंट मीटर का वो बहुत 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 कम हो जाएगा। तो अब ये जो दो दिक्कतें आपने देखी उसको हम रिमूव कर सकते हैं। जो करंट है हमारे हमारा नोन करंट है वो हम पास करेंगे इस इंस्ट्रूमेंट से शंट लगाने के बाद, और उसका जो स्केल है उसको कैलिब्रेट कर सकते हैं हम एम्पियर, मिली एम्पियर और माइक्रो एम्पियर में।
तो जो इंस्ट्रूमेंट है इससे जो बनेगा वो एम्पियर, जैसे मिली एम्पियर और माइक्रो एम्पियर करंट के लिए उसको एमीटर, मिली एमीटर या माइक्रो एमीटर हम कहेंगे। इस पर्पस के लिए एक शंट की वैल्यू चाहिए होगी आपको। अब वो शंट की वैल्यू कैसे निकाली जाएगी उसको देखिए, फॉर्मूला कैसे निकालें हम शंट का। तो मान लीजिए एक गैल्वेनोमीटर है जिसका रेजिस्टेंस है कैपिटल जी और उसकी करंट कैपेसिटी है आई जी। इसको कन्वर्ट करना है हमको एमीटर में जो एक मैक्सिमम करंट आई मेजर कर सके। तो इसके लिए जो वैल्यू की जरूरत होगी शंट की वो मान लीजिए एस है, हमको एस वैल्यू का शंट लगाना पड़ेगा। तो इस शंट एस कैसे निकालें? तो यहाँ जो शंट है इसको इस तरीके से चूज करना पड़ेगा कि जो करंट I है, मतलब करंट I से केवल आई जी करंट पास करे, आई जी पा, पास करे गैल्वेनोमीटर में, और आई से आई जी हटा दे, यानी कि I S जो बचता है वो पास करे शंट के थ्रू, इसलिए I S लिखा गया है इसको, वो वहाँ से पास करे। वो सिचुएशन यहाँ पर देखिए कैसे बन रही है। अगर हम यहाँ पर आई आ रहा है, आई जी गया इस गैल्वेनोमीटर में, I S गया इस शंट पे, इन दोनों को पैरेलल में लगाया तो किरचॉफ लॉ इस पॉइंट पे, इस जंक्शन पे क्या बनेगा, I equal to I G plus I S. यानी आप कह सकते हैं कि हम I equal to I G plus I S, और अगर हम किरचॉफ लॉ लगा दें इस पाथ में ए एस बी जी ए, तो ये यहाँ से आगे बढ़ते हैं या इधर से बढ़ते हैं, चलिए आई जी, ये आई जी क्योंकि हम करंट के डायरेक्शन में वोल्टेज ड्रॉप होगा, आई जी इसका जो गैल्वेनोमीटर का मान लीजिए जी है रेजिस्टेंस, या आप ये कहें कि जी है, करंट आई जी पास हो रहा है तो जी इंटू I S इतना वोल्टेज ड्रॉप होगा। यहाँ पर चले आइए, आप अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, यहाँ पर प्लस मान लीजिए, मतलब ये आपके ऊपर है कि अपोजिट में मानना है या प्लस में मानना है, ये आप जानते हैं कैसे हमको किरचॉफ लॉ लगाना है। तो माइनस आई जी इसको मानेंगे तो प्लस आपका ये आ जाएगा, plus I S into S, ये आपका जीरो आएगा। हम चाहते हैं कि जीरो ही आए, है ना। तो एस कितना आया, G into I G by, by I S, और आई है आई जी प्लस I S, इसको इसमें रख दीजिए, आपका एस जो है वो G into I G by I minus I G आ गया। तो ये जो फॉर्मूला है ये शंट की वैल्यू निकाल के देता है आपको। तो यहाँ से क्लियर है कि जो ऑर्डर है एमीटर का, ज्यादा से ज्यादा वैल्यू की जरूरत होगी अगर शंट को आप कम से कम बनाना चाहते हैं। अगर मान लीजिए आप रेंज एमीटर का एन टाइम्स करना चाहते हैं तो इसके लिए एक सीधा फॉर्मूला है S equal to G by N minus one. अब वोल्ट मीटर, कैसे वोल्ट मीटर बनाएँगे? जो इंस्ट्रूमेंट है जो हम मेजर, जो मेजर कर सके पोटेंशियल डिफरेंस या कहें वोल्टेज, दो एंड में किसी भी अगर सर्किट को ले दो दो एंड के बीच में हम अगर मेजर कर सके, इसको हम वोल्ट मीटर कहते हैं। इसके लिए वोल्ट मीटर को हमको ज्वाइन करना पड़ेगा पैरेलल में उस कंपोनेंट से। मान लीजिए वोल्टेज जो दो एंड के अक्रॉस मान लीजिए रेजिस्टेंस आर है, इसको मेजर करना है। यदि गैल्वेनोमीटर जिसका रेजिस्टेंस जी है, करंट कैपेसिटी आई जी है, इसको यूज करना है तो हमारे पास यहाँ पर भी कुछ तकलीफ आएगी। जब हम ज्वाइन करेंगे गैल्वेनोमीटर को इस तरीके से, इसको बहुत ध्यान से देखिए, तो जो टोटल रेजिस्टेंस क्या बनेगा, एक तो आर वन रेजिस्टेंस हो गया, और ये जो है ये आपका आर और ये जी दोनों पैरेलल में है, तो R G by R plus G यहाँ ये हो गया, ये दोनों पैरेलल, ये दोनों सीरीज में है, तो R one plus R G by R plus G आ गया। तो रिजल्ट में क्या होगा, जब हम ज्वाइन करेंगे इस गैल्वेनोमीटर को तो जो रेजिस्टेंस है सर्किट का वो चेंज हो जाएगा, और जो करंट पास हो रहा है आर के थ्रू वो भी चेंज हो जाएगा। इसका मतलब जो पोटेंशियल डिफरेंस है होगा वो I R आएगा, जो मेजर करना है इन दो एंड के बीच में, वो भी चेंज हो जाएगा। तो अगर ये जो वैल्यू है जी की वो बहुत ज्यादा है तो हम क्या कर सकते हैं, इस आर प्लस जी को जो नीचे आपका ये डिनोमिनेटर इसको निगलेक्ट कर सकते हैं, है ना, इसको निगलेक्ट कर सकते हैं। तो अगर हम ये आर वन प्लस आर ही आएगा, इसको निगलेक्ट कर दिया हमने जी आर प्लस जी को, तो यहाँ पर क्योंकि जी बहुत हाई है आर प्लस जी जी से, तो आर को हम निगलेक्ट करें R as compare to G. तो इक्विवेलेंसी मैं दिखा रहा हूं यहाँ पर, ये बिल्कुल बराबर नहीं है, इक्विवेलेंसी है ये। तो बेसिकली ये आर वन हो गया और ये इसको आप आर मान लीजिए, तो आर वन प्लस आर के बराबर आ जाएगा। इस कंडीशन में जो रेजिस्टेंस होगा सर्किट का वो बहुत ज्यादा चेंज नहीं होगा, क्योंकि क्या जो जी की वैल्यू है बहुत ज्यादा हम मान रहे हैं, और जो करंट है वो आर के थ्रू पास हो जाएगा, तो इसका मतलब जो I R है, value I R, V equal to I R, वो मेंटेन होगी। तो इन इस डिस्कशन से हमने ये देखा कि जो रेजिस्टेंस है इस इंस्ट्रूमेंट का, जो मेजर कर रहा है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस, वो ज्यादा से ज्यादा होना चाहिए, यानी कि इनफाइनाइट होना चाहिए प्रिंसिपली देखा जाए तो। तो अगर हम ज्वाइन करें एक प्रॉपर बहुत ज्यादा रेजिस्टेंस सीरीज में गैल्वेनोमीटर से, तो उसको हम वोल्ट मीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसका मतलब क्योंकि रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा है, जो करंट पास होगा गैल्वेनोमीटर से वो बहुत कम होगा, तो गैल्वेनोमीटर आपका डैमेज भी नहीं होगा। तो जो मैक्सिमम वोल्टेज जो मेजर कर सकते हैं इस गैल्वेनोमीटर से आई जी इंटू जी, क्योंकि V equal to I R, I इसमें आई है, आई जी है और आर आपका जी है, इसको हम वोल्टेज कैपेसिटी कहते हैं। तो जो हमको सीरीज में लगाना हो रेजिस्टेंस आर एस, वो कैसे निकालेंगे? तो मान लीजिए एक रेजिस्टेंस है आपका गैल्वेनोमीटर का, वो आपका जी है और इसकी करंट, करंट कैपेसिटी आई जी है। अब इसकी जो वोल्टेज कैपेसिटी है वो आई जी इंटू जी, वी निकालना है तो आई जी इंटू जी, जी इसका रेजिस्टेंस है अंदर का। तो ये जो गैल्वेनोमीटर है इसको कन्वर्ट करना है हमको वोल्ट मीटर में, जो मेजर कर सके मैक्सिमम पोटेंशियल डिफरेंस, मान लीजिए वी वोल्ट। अब इसके लिए हमको जो सीरीज में रेजिस्टेंस आर एस लगाना है वो कितना होना, होना चाहिए। तो इस फिगर में अगर जो पोटेंशियल डिफरेंस हम ए और बी के बीच में निकालने चले, वो हम वी नापना चाहते हैं ताकि हम एक आर एस लगा दें इन दोनों पॉइंट्स के बीच में। तो जो गैल्वेनोमीटर क्या आपको शो करेगा, पूरा डिफ्लेक्शन शो करेगा, यानी कि करंट पास इसके थ्रू होगा आई जी के थ्रू। इस फिगर में देखिए जो आई जी इंटू जी है plus R S into I G है, यही करंट तो यहाँ भी जा रहा है, वही तो वी है, वही वी है। तो अगर आर एस निकालना है तो V by I G minus G.
तो हम जब ज्वाइन करेंगे एक रेजिस्टेंस को इस फॉर्मूला से, सीरीज में लगाएँगे यहाँ पर इस गैल्वेनोमीटर से, और प्रॉपरली हम कैलिब्रेट करेंगे जो स्केल है गैल्वेनोमीटर का, तो जो वोल्ट मीटर है वो बन, बनेगा हमारा। तो इस इक्वेशन से बड़ा क्लियर है कि अगर हमको रेंज वोल्टमीटर की, वोल्ट मीटर की ज़्यादा से ज़्यादा करनी है तो इसका मतलब यह है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा सब बहुत बड़ा आर एस यानी कि रेजिस्टेंस यहाँ पर लगाना पड़ेगा। और आपको अगर बनाना है या फिर वोल्टेज कैपेसिटी एन टाइम्स अगर है तो जो आपको सीरीज रेजिस्टेंस है वो सीधा ये एक डायरेक्ट फॉर्मूला बता रहा हूँ, R S equal to N minus one two G. अब क्या करेंगे हम जरा डिवाइड कर देते हैं जो हमने पहले की इक्वेशन निकाली थी उसको रेजिस्टेंस से, यानी जो फाइव बाई आई था और एन ए बी बाई के था, इन दोनों को हम रेजिस्टेंस से डिवाइड कर देंगे। अगर मैं आपको इक्वेशन दिखाऊं तो वो वाली इस इक्वेशन की बात कर रहा हूं। तो ये जो इक्वेशन हमारी आई थी जब गैल्वेनोमीटर की बात हम कर रहे थे, तो इसमें हम एक काम करते हैं, आर आर से रेजिस्टेंस से डिवाइड कर देते हैं, ये आर से डिवाइड किया यानी कि I R आ गया, ये वी बन गया, और यहाँ पर जो बना तो ये फाइव बाय वाई वी बना ना, इसको हम वोल्टेज सेंसिटिविटी कहते हैं, S V, S sub V, voltage sensitivity इस वोल्ट मीटर की। तो 21 मार्क्स है 0 से लेकर 20 तक, एक डायल है गैल्वेनोमीटर का जिसके 20 डिवीजन है। जब पास करते हैं हम 10 माइक्रो एम्पियर करंट इसके थ्रू, तो वो डिफ्लेक्शन दिखाता है एक डिवीजन का। इसका रेजिस्टेंस है 20 ओम। कैसे इसको कन्वर्ट कर सकते हैं एमीटर में जब हम मेजर कर सके 1 एम्पियर करंट, और कैसे ओरिजिनल गैल्वेनोमीटर को हम कन्वर्ट कर सकते हैं वोल्ट मीटर में जिसको हम मेजर कर सके एक वोल्टेज, एक वोल्ट निकाल सके। आपको ये भी बताना है कि जो इफेक्टिव रेजिस्टेंस होगा इन दोनों ही केस में, तो जो जो दिया है उसके हिसाब से ही आगे बढ़ते हैं। कैसे चलेगा ये, जब करंट 10 माइक्रो एम्पियर का पास हो रहा है गैल्वेनोमीटर में तो वो डिफ्लेक्शन दिखा रहा है एक डिवीजन का, 20 डिवीजन है यहाँ पे। इसका मतलब जो मैक्सिमम करंट जो मेजर किया जा सकता है वो कितना होगा, देखिएगा 10 माइक्रो एम्पियर और 20 डिवीजन, तो 10 माइक्रो एम्पियर को 20 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आईजी आपका मैक्सिमम करंट इतना बन पाएगा। अब जो शंट निकालने का फॉर्मूला है S equal to G into I G minus I minus G. I G आपका कितना आ गया, ये 20 इंटू दस की घात माइनस छः, टेन की पावर माइनस सिक्स। आई जी आपके पास है, आई जी आपके पास है, आई आपके पास है, जी आई जी आपने निकाल लिया, तो इस पर रख दीजिए, आपका ये वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, ये आपका 0.04 ओम आ गया। अब इसका मतलब ये है कि अगर कन्वर्ट करना है गैल्वेनोमीटर को एमीटर में, वो जो मेजर कर सके 1 एम्पियर करंट, तो एक शंट 0.04 ओम का आपको लगाना पड़ेगा। इसी तरीके से जो इफेक्टिव रेजिस्टेंस होगा इस एमीटर का क्या बनेगा, क्योंकि अब आपके पास एक जी रेजिस्टेंस है और आपने कहा कि ये भी रेजिस्टेंस आपने एस निकाल लिया, तो ये दोनों किस किसमें लगे हुए हैं आपके पैरेलल में, तो इन दोनों का G S by G plus S इसका फाइनल रेजिस्टेंस हो जाएगा।
वोल्ट मीटर के लिए इसी सवाल में वोल्ट मीटर अगर करना है तो अगर कन्वर्ट करना है गैल्वेनोमीटर को आपको वोल्ट मीटर में, तो हम क्या करेंगे, जो सीरीज रेजिस्टेंस होगा वो क्या होगा, R S equal to V by I G minus G. ये तो वोल्ट आपको वन वोल्ट बताया गया है, आई जी आपने निकाल लिया, जी आपका ट्वेंटी ओम। इस फॉर्मूले में रखिए आपका फोर नाइन एट जीरो, देखिए कितना ज्यादा ओम आया है। तो क्या कन्वर्ट करना है गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में, अगर वोल्ट, वोल्ट, वन वोल्ट मेजर करना है तो जो सीरीज रेजिस्टेंस है फोर नाइन टू जीरो इसको ज्वाइन करना पड़ेगा सीरीज में। जो इफेक्टिव रेजिस्टेंस होगा वो क्या होगा, ये आया और साथ में आपका ये जी है, तो बीस को इसके साथ ऐड कर दीजिए, पाँच हजार आपका आ जाएगा वैल्यू, ये आपकी फाइनल वैल्यू हो गई। समराइज करते हैं ऑर्स्टेड ऑब्जर्वेशन। जब इलेक्ट्रिक करंट को पास किया जाता है कंडक्टिंग वायर में, अगर उसको पैरेलल रखा जाए और मैग्नेटिक नीडल उसके नीचे हो, तो जो मैग्नेटिक नीडल है वो डिफ्लेक्ट होती है। बायोट सेवर्ट लॉ की बात करें तो जो मैग्नेटिक फील्ड है, एक करंट एलिमेंट आईडीएल, करंट तो आई है, एक छोटा सा एलिमेंट डीएल ले किसी पॉइंट पे, और वो अगर कोई और पॉइंट अगर आप लें जो पोजीशन वेक्टर आर पे है, तो जो मैग्नेटिक फील्ड क्या बनेगी, वो होगी dB mu zero by four pi I D L cross R by R square. तो ये जो एलिमेंट्स हैं ये कंटिन्यूसली डिस्ट्रीब्यूटेड है पूरे कंडक्टिंग वायर में। तो जो मैग्नेटिक फील्ड है इस वायर के कारण उसको हम लिख सकते हैं लाइन इंटीग्रल, यानी कि इसका हम इंटीग्रल ले सकते हैं डीबी। तो इस, इस पोर्शन का आप इंटीग्रेशन लेंगे यहाँ से, ये ऐसा आएगा। अब जो आर आपका कैप है यानी कि यूनिट वेक्टर है, इसको हम आर बाय इस तरीके लिख सकते हैं। तो अगर हम इसको यहाँ पर तब्दील करें तो ये आर बाय आर क्यूब बनेगा। तो जो लाइन इंटीग्रल है जो आपके एंटायर सर्किट पे है, ये पूरा फॉर्मूला आपको मैग्नेटिक फील्ड का दे रहा है। जो मैग्नेटिक फील्ड है करंट कॉइल यानी रिंग, अगर उसमें एन टर्न्स है, रेडियस उसका ए है, यानी कि इस तरीके से एक रिंग है, रेडियस इसका ए है, राइट। अब मान लीजिए कुछ आपके किसी एक्स डिस्टेंस पे अगर आपको निकालना है इस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड इस रिंग के कारण जहाँ पर करंट आई बह रहा है, तो जो बी एक्स होगा, वाई डायरेक्शन वाले कैंसिल हो जाते हैं इसमें, केवल एक्स वाले बचते हैं, तो बी एक्स इसलिए कह रहे हैं mu zero N I A square by two A square plus X square की पावर थ्री बाई टू। अगर मैग्नेटिक फील्ड आपको सेंटर पे निकालना है तो एक्स को जीरो कर दीजिएगा इसमें, तो आपका ये आ जाएगा सीधा mu zero N I by two A. अगर कोई पॉइंट बहुत दूर है, बहुत ज़्यादा दूर है, यानी कि एक्स बहुत ज़्यादा बड़ा है ए से, तो यहाँ पर आप इस ए को इग्नोर कर सकते हैं, mu zero N I by, into A square by two X cube आएगा। एम्पियर सर्किटल लॉ के बारे में बात करें तो जो, जो लाइन इंटीग्रल है मैग्नेटिक फील्ड का, किसी क्लोज्ड कर्व यानी कि लूप में ले एक मैग्नेटिक फ़ील्ड में तो किसके बराबर होता है? प्रोडक्ट होगा आपके एल्जेब्रिक सम किसका? करंट का, जो इस कर्व के अंदर होगा। मतलब अगर आपने इस तरीके से कर्व बनाया तो उसके अंदर जो करंट आ रहे जा रहे हैं, जो बाहर है उनको नहीं लेते, ये सिग्मा है उसका है। और म्यू ज़ीरो है आपका परमिएबिलिटी वैक्यूम की, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका ये आएगा। तो इक्वेशन इसका इस तरीके से लिख सकते हैं कि जो लाइन इंटीग्रल है मैग्नेटिक फ़ील्ड का इस क्लोज कर्व में वो mu zero into sigma I sigma I sum of current है। यदि करंट I को पास किया जाए, एक बहुत लंबा अगर स्ट्रेट वायर है तो मैग्नेटिक फ़ील्ड किसी पॉइंट पे अगर नॉर्मल डिस्टेंस आर पे अगर निकालना चाहे वायर से तो बी आता है mu zero I by two pi R. जो मैग्नेटिक फ़ील्ड है किसी पॉइंट पे अगर एक्सिस पे ले, बहुत लंबा आपका सोलिनॉइड है, सोलिनॉइड इस तरीके से होता है, वायर होते हैं और किसी स्ट्रक्चर पे इस वायर को रखा जाता है। इसमें आ, कोई करंट इसमें बह रहा है तो बी होगा म्यू ज़ीरो एन आई। बस ये सिंपल सा फॉर्मूला है इसका, एन आपका जितना नंबर ऑफ़ टर्न्स बढ़ रहे हैं पर यूनिट लेंथ इस सोलिनॉइड में। जो फोर्स है किसी कंडक्टिंग वायर पे जिसका लेंथ एल है और carrying current carrying conductor I है, इसको प्लेस किया गया एक मैग्नेटिक फ़ील्ड बी में, तो एफ़ होगा I L cross B. तो जो डायरेक्शन है इस फोर्स का कि कैसे आप फाइंड करेंगे, इसको राइट हैंड स्क्रू रूल से फाइंड करेंगे, जो वेक्टर प्रोडक्ट है उसके परपेंडिकुलर। जो फोर्स है, दो अगर आपने ऐसे वायर कहे, बहुत बहुत लंबे हैं, पैरेलल हैं एक दूसरे से, तो एक दूसरे की मैग्नेटिक फ़ील्ड में होता है, दूसरा पहले की मैग्नेटिक फ़ील्ड में होता है। तो जो फोर्स बनता है mu zero by two pi, I one I two current है, एल इसका जो वाई है इसमें इनके बीच में दूरी है, ठीक। तो जो वाई है इसमें दोनों के बीच में दूरी है, यदि जो करंट है वायर का वो म्यूचुअली अपोजिट डायरेक्शन में है तो फोर्स रिपल्सिव होगा, यदि करंट सेम डायरेक्शन में है तो फोर्स आपका अट्रैक्टिव होगा। जो मैग्नेटिक फोर्स है किसी चार्ज क्यू पर जब वो मूव कर रहा है वेलोसिटी we से किसी मैग्नेटिक फ़ील्ड में, तो एफ एम जो मैग्नेटिक फ़ील्ड बनता है एम मैग्नेटिक फ़ील्ड के लिए वो क्यू वी क्रॉस बी. जो फोर्स है इस चार्ज क्यू पे इलेक्ट्रिक फ़ील्ड के कारण वो वो तो हम जानते हैं F equal to Q E होता है। इन दोनों को आप जोड़ दीजिए, वही लॉरेंट्स फोर्स होता है, यानी कि फोर्स किसी चार्ज पे इस रीजन में जहाँ पर दोनों फ़ील्ड काम कर रही है, मैग्नेटिक फ़ील्ड और इलेक्ट्रिक फ़ील्ड, वहाँ पर ये फोर्स होगा Q E plus V cross B. इसी को हम लॉरेंट्स फोर्स कहते हैं। साइक्लोट्रॉन एक इंस्ट्रूमेंट है जिससे जो चार्ज पार्टिकल है उनको बहुत गति प्रदान की जा सकती है, उनको एक्सेलरेशन दिया जा सकता है। जो रेडियस है सर्कुलर पाथ का, जो चार्ज पार्टिकल मूव करेगा, आर बनता है M V by V Q. ये डिपेंडेंट है उसके मोमेंटम में, क्योंकि एम वी आपका पी है, मोमेंटम ही तो होता है। जो एंगुलर वेलोसिटी है ओमेगा इस पार्टिकल की, उसको हम साइक्लोट्रॉन फ्रीक्वेंसी कहते हैं डब्ल्यू सी। और डब्ल्यू सी जो होता है क्यू बी बाय एम, क्योंकि एफ सी अगर हम निकालना चाहें, क्योंकि omega two pi F C होता है, तो एफ सी क्या आ जाएगा Q by Q B by two pi M.
जो टॉर्क काम करेगा एक ऐसी कॉइल जिसमें करंट बह रहा है, जो सस्पेंड है एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फ़ील्ड में तो टॉर्क लगेगा इस पर टॉर्क होगा N I A cross B इसमें टॉर्क जो है वो एन आई ए इसको ये, इसको हम कहते हैं मैग्नेटिक मोमेंट उस कॉइल का। तो टॉर्क को हम लिख सकते हैं म्यू क्रॉस बी इसको अगर म्यू लिखें तो म्यू क्रॉस बी लिख सकते हैं। अगर हमको बहुत बहुत स्मॉल करंट मेजर करना है तो गैल्वेनोमीटर का उपयोग करते हैं। इसमें एक कॉइल होती है बेसिकली और उसमें जैसे मैग्नेटिक फ़ील्ड के बीच में रखते हैं तो उसमें एक टॉर्क पैदा होता है, जो टॉर्क होता है एन आई ए बी और इस, क्योंकि ये कॉइल डिफ्लेक्ट होती है, जो स्प्रिंग उसमें अटैच है वो ट्विस्ट होती है। इसका कारण एक रिस्टोरिंग टॉर्क भी इसमें जनरेट होता है तो रिस्टोरिंग टॉर्क होता है tau equal to K phi तो इस, इन दोनों को अगर हम बराबर कर दें तो आपका इक्विलिब्रियम कंडीशन में के फाइव होता है एन आई बी ए यानी कि आई क्या हो जाएगा? K by N B A phi इसका मतलब सीधी सी बात है कि जो करंट होगा, जो डिफ्लेक्शन हो रहा है, यानी कि मान लीजिए ये आपका ये स्प्रिंग में कनेक्टेड है और ये इंडिकेटर है। जितना ये घूमेगा, उस हिसाब से ये इंडिकेटर घूमता रहेगा। यानी करंट पूरी तरीके से ये जो एंगल फाइव बन रहा है, उस पर उससे डायरेक्टली रिलेटेड है। बहुत छोटा सा करंट अगर हम पैरेलल में ज्वाइन कर लें गैल्वेनोमीटर के तो इसको हम एमीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। इस बहुत सारे, बहुत छोटे रेजिस्टेंस को हम शंट कहते हैं। इसका फॉर्मूला है, इसकी वैल्यू है S equal to G into I G by I minus G अगर हमको कन्वर्ट करना है गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में तो एक बहुत ज़्यादा, बहुत बड़ा रेजिस्टेंस सीरीज़ में लगा दें हम उसके साथ तो वो गैल्वेनोमीटर वोल्ट मीटर में तब्दील हो जाएगा। जो फॉर्मूला है, जिसको जो रेजिस्टेंस आर आपको बहुत बड़ा सीरीज़ में लगाना है आर एस होगा V by I G minus G तो ये बात हुई आपके इस टॉपिक की। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।